नमस्कार दोस्तों, rkmschannel में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आपके लिए हम बहुत ही बढ़िया सवाल लेकर आए हैं। 2.4 का सवाल है। सवाल बहुत ही बढ़िया है, बस इसको थोड़ा समझना है। सवाल क्या है? सवाल नंबर 5 है, यदि बहुपद x power four minus six six x cube x की घात क्यूब प्लस सोलह एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस एक्स प्लस दस को एक अन्य बहुपद x square minus two x plus k से भाग दिया जाए और शेषफल इतना आता है तो के तथा ए का मान ज्ञात करिए। ठीक है, तो इसके लिए सिंपल तरीका लगाएंगे हम, जो हमने एक पहले भी लगाया था, यानी कि भाज्य। भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल, ठीक है, और काहे में होता, प्लस में होता है शेषफल। अब देख लेते हैं इसमें से क्या क्या हमारे पास है। देखो ध्यान से, भाज्य है ये क्या है, x power four minus six x घात क्यूब प्लस सोलह एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस एक्स प्लस का दस है। भाजक भी है हमारे पास जिसे भाग करना ये x square minus two x plus k है, और शेषफल भी हमारे पास ये है, प्लस में शेषफल है एक्स प्लस ए। अब ध्यान से देखिए, अब इसको इधर ले आते हैं तो माइनस का एक्स आएगा, माइनस का ए आएगा, यानी एक्स पावर फोर माइनस का सिक्स एक्स क्यूब प्लस का सोलह एक्स स्क्वायर माइनस का पच्चीस एक्स प्लस का दस माइनस का एक्स माइनस का ए बराबर एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस के। अब देखिए, यानी शेषफल इधर पहुंचा दिया तो अब इसके प्लस में शेषफल जीरो है, मतलब अब यहाँ पर शेषफल इधर आ गया तो इधर आ गया, इधर आ गया बराबर, एक सेकंड एक सेकंड बराबर, हाँ के, अरे ये तो लिख दिया गुणा में इसके भागफल भी है, भागफल फिर प्लस में ये है, अब गुणा में भागफल, भागफल, ठीक है ये। अब इसके प्लस में अगर शेष लिखा जाएगा तो जीरो लिखा जाएगा, यानी शेषफल जीरो है। अब देखते हैं एक्स पावर फोर माइनस का सिक्स एक्स क्यूब प्लस का सोलह एक्स स्क्वायर, इस पच्चीस माइनस का ये एक्स माइनस का तो हो जाएगा माइनस का छब्बीस एक्स प्लस प्लस का दस माइनस का ए बराबर एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस के और गुणा में है भाग फल।
तो हम अब भागफल बराबर लिख लेंगे, ये पहुंच जाएगा बटे में, यानी कि भागफल बराबर यह पूरा लिख रहे हैं x power four six x cube plus सोलह एक्स स्क्वायर माइनस का छब्बीस एक्स प्लस का दस माइनस का ए और बटे में आएगा हमारा x square minus two x plus k. ठीक है, इतना करने के बाद देखिए से शेषफल हमने घटा दिया था तो इसका मतलब शेषफल जीरो आना चाहिए। ठीक है, आगे देखो, अब इस चीज़ को हमने भागफल में लिख लिया है। अब देखो हम भाग करना है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे दो है, तो आएगा दो, एक्स पावर दो बार में, तो ये पावर चार हो गई। ठीक है, उसके बाद में दो और यहाँ पे एक्स घात क्यूब हो गई, माइनस का टू एक्स घात क्यूब हो गई, फिर के एक्स स्क्वायर हो गया प्लस का के एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस प्लस माइनस ये घटा दिया, ये गिनती माइनस की बड़ी है तो माइनस निशान लगाया, छः में से दो गया चार एक्स क्यूब, फिर ये ये देखिए दोनों में ये घट जाएगा, यानी कि सोलह में से के जाएगा, प्लस में निशान लगाया, सोलह में से के चला गया और एक्स स्क्वायर कॉमन में ले लिया। ठीक है, अब आगे हमने उतार लिया माइनस का छब्बीस एक्स प्लस का दस माइनस का ए। अब माइनस का फोर क्यूब है तो माइनस लिखा, फोर लिखा और एक्स लिखा। अब तो फिर चार हो जाएगा, माइनस का चार एक्स दो और अकेला एक्स, एक्स की पावर तीन हो गया और माइनस माइनस प्लस हो गया, चार दूनी आठ हो गया। ठीक है, और फिर प्लस में माइनस में माइनस का, अरे आठ तो हो गया, एक एक्स, एक्स स्क्वायर भी तो लिखें, हाँ। अब फिर माइनस का चार के एक्स, फोर के एक्स। अब इसको भी हल करते हैं, यहाँ प्लस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस हो जाएगा। देखो ध्यान से, ये सोलह के एक्स स्क्वायर प्लस का है, साथ में ना ये माइनस का है, तो सोलह में से आठ चला जाएगा तो आठ बचेगा और ये के ऐसे ही रहेगा, माइनस का के एक्स स्क्वायर। और इसी प्रकार ये माइनस का है, ये प्लस का है, तो ये माइनस लगा दो, छब्बीस अंदर लिख दो, यहाँ जो कि प्लस की गिनती तो ये भी माइनस की हो जाएगी कि माइनस कॉमन ले लिया हमने, फोर के, हम्म इसको हल करना है तो अलग से हल करके रखना है, माइनस का छब्बीस एक्स और प्लस का फोर के एक्स और बाद में एक्स कॉमन ले लेना माइनस सात, तो आपका इतना ही आएगा। और माइनस का दस प्लस का दस और माइनस का ए बचा, ठीक है। अब हल कर लेते हैं एक बार और, स्क्वायर स्क्वायर है तो ये आठ के आएगा, क्योंकि स्क्वायर हटाएंगे ना तो आठ के प्लस आठ माइनस माइनस माइनस, ये माइनस है के, तो हो जाएगा आठ माइनस के स्क्वायर, उसके बाद में दो, ठीक है। तो x तो रहेगा ही रहेगा, बाहर छोड़ दो, माइनस लगा दिया, दो अट्ठे सोलह और माइनस का टू के एक्स, ठीक है। उसके बाद में प्लस प्लस आठ के और माइनस का के स्क्वायर, यानी कि आठ के माइनस का के स्क्वायर। थोड़ा अजीब से लगेगा क्योंकि सवाल थोड़ा हटके है ये, क्योंकि के का मान निकालना है, ठीक है। तो ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ये दोनों गिनती एक कट गई। अब देखिए ये माइनस की गिनती, ये प्लस की गिनती, छब्बीस से सोलह चला जाएगा, दस बचेगा, लेकिन माइनस का, ठीक है। अब देखिए माइनस माइनस प्लस होता है, प्लस का चार कैसे, और ये प्लस का है तो टू के चला गया, तो प्लस के चार कैसे टू के गया तो टू के बचेगा और साथ में एक्स है, ठीक है। उसके बाद में दस माइनस ए, ये बिना वाला है तो ऐसे लिख लो अब, ठीक है। और माइनस का गुणा कर तो माइनस का आठ के माइनस माइनस ये के है, ठीक है, प्लस के स्क्वायर, ठीक है। जबकि हमको मालूम है कि शेषफल जीरो होगा, ठीक है। क्या होगा था जीरो, क्योंकि हमने कॉमन लिया था, तो तो ये शेषफल है ना, शेषफल, शेषफल, और जबकि इसका शेषफल क्या था, शेषफल, चूंकि शेषफल जीरो है इसलिए माइनस का दस प्लस टू के, हम्म बराबर जीरो रख लेंगे, बराबर जीरो, वो गुणांक लेंगे इसलिए, ठीक है। अब टू के, चलो दस इधर भेज दो, तो टू के बराबर दस, तो के बराबर दस बटे दो, दो पंचे दस, तो के बराबर आ गया पाँच, के बराबर पाँच आ गया। दूसरा दोबारा इसको लिख लेते हैं, पुनः दस माइनस ए माइनस का आठ के प्लस का के स्क्वायर बराबर जीरो। अब देखिए के का मान पाँच है मालूम है, तो लिख लेते हैं दस माइनस ए माइनस का आठ गुणे पाँच प्लस का पाँच का स्क्वायर, या लिख दो के का मान रखने पर, ठीक है, हाँ स्क्वायर बराबर जीरो। अब देखिए दस माइनस ए माइनस आठ पंचे चालीस प्लस पचम पच्चीस बराबर जीरो, दस माइनस, अरे दस माइनस, चलो छोड़ दो, हम्म, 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 ऐसा कर लेते हैं, ये दस और पच्चीस पैंतीस माइनस चालीस माइनस का ए बराबर जीरो, ठीक है। तो अब बचेगा ये चालीस जाएगा तो माइनस का पाँच माइनस का ए बराबर जीरो। अब ये इधर आ गया तो माइनस का पाँच बराबर ए या ए बराबर माइनस का पाँच। तो क्या निकल आया हमारा आंसर? हमारा आंसर निकल के आ गया है, अतः ए बराबर माइनस का पाँच और के बराबर खाली पाँच। तो सवाल थोड़ा कठिन है, लेकिन इसको एक दो बार समझना लगाना तो सवाल बहुत सरल हो जाएगा। तो कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट अवश्य करें और फिर मिलते हैं बहुत अच्छे वीडियो के साथ। और वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।